हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Roshan Sah study point में। तो बच्चों, आज हम लोग क्लास इलेवेंथ का जो चैप्टर है नाइन, जिसका नाम है सौर विकिरण, ऊष्मा संतुलन एवं तापमान बाय दीपक सर, इसके बारे में बात करेंगे। तो बच्चों आइए शुरू करते हैं। पहला है बच्चों टॉपिक हमारा सौर विकिरण। तो आप सभी को तो ये बात पता होगी कि पृथ्वी पर ऊर्जा प्राप्त करना, जो ऊर्जा होती है पृथ्वी को हमारी ऊर्जा जो मिलती है उसका एकमात्र स्रोत क्या है? सूर्य है। और सूर्य क्या है बच्चों? अत्यधिक गर्म गैस का एक पिंड है, ठीक है। और ये गैस का जो पिंड है ये लगातार क्या करता है बच्चों, अंतरिक्ष में क्या करता है, ऊष्मा यानी गर्मी का क्या करता है बच्चों, फैलाता है, ठीक है। और इसी को ही बच्चों हम क्या कहते हैं, सौर विकिरण के नाम से जानते हैं। अगर बात की जाए, आप चलिए देखते हैं कुछ चीजें जो कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं। जैसे एक होता है अपसौर, एक होता है उपसौर। आप चित्र में देख सकते हैं कि 4 जुलाई को क्या होता है कि पृथ्वी सूर्य से सबसे दूर होती है और इस स्थिति को हम क्या कहते हैं बच्चों, उप क्या कहते हैं, उप अपसौर कहते हैं। और इसके साथ साथ 3 जनवरी को क्या होता है, सूर्य जो है वो पृथ्वी के पास होता है। इस स्थिति को उपसौर के नाम से जाना जाता है। तो आप इनसे पता लगा सकते हैं कि कब पृथ्वी पर ज्यादा ऊष्मा प्राप्त होगी और कब कम प्राप्त होगी। अब बात करते हैं बच्चों सूर्य तप किसे कहते हैं। तो यानी सूर्य तप का मतलब क्या होता है कि सूर्य से जो पृथ्वी तक जो विकिरण पहुंचता है उसे हम सूर्य तप कहा जाता है। और ये जो बच्चों ऊर्जा है ना, या ये जो विकिरण है, ये लघु तरंगों के रूप में हमारी पृथ्वी तक पहुंचती है। अब सूर्य तप तो डेफिनेशन तो समझ लीजिए इसका मतलब क्या होता है। तो आप सभी को पता है सूर्य तप बेसिकली क्या है, एक ऊष्मा है जिससे गर्मी पैदा होती है और ये पृथ्वी को सूर्य से प्राप्त होने वाली क्या है बच्चों, ऊर्जा है। और सूर्य तप को कैलोरी में मापा जाता है। उदाहरण के लिए 1.94 कैलोरी प्रति वर्ग सेंटी प्रति वर्ग सेंटीमीटर प्रति मिनट में मापा जाता है। और गर्मी का कारण मात्र क्या है, किसी पदार्थ, जैसे उदाहरण के लिए अगर हमने बात करी, उदाहरण के लिए बात करते हैं कि अगर कोई पदार्थ है, कोई लोहे की रॉड है, तो जब किसी लोहे की रॉड को जब हम उसमें ऊष्मा देंगे या गर्मी देंगे तो क्या होगा, उस लोहे की रॉड का तापमान क्या होगा, बढ़ेगा। तो यही क्या है, हमने सबसे पहले ऊष्मा दी, तो इसी यही ऊष्मा क्या कहलाएगी बच्चों, सूर्य तप कहलाएगी। अब बात करते हैं तापमान के बारे में, आखिर तापमान होता क्या है। तो तापमान होता क्या है बच्चों, तापमान ऊष्मा से पैदा हुई गर्मी है।
और तापमान को आपको सभी को पता है, थर्मोमीटर में भी मापा जाता है, डिग्री में भी मापा जाता है, सेल्सियस में भी मापा जाता है, केल्विन में भी मापा जाता है, फॉरेन में, हाइट में, इन सब चीज़ों में मापा जाता है तापमान को। और तापमान क्या है, गर्मी का ही क्या है बच्चों, प्रभाव है। और गर्मी से तापमान क्या होती है बच्चों, बढ़ती है, ठीक है ना। जैसे गर्मियों में कैसे हमारा टेम्परेचर हो जाता है, हमारे जैसे दिल्ली का टेम्परेचर हो जाता है पैंतालीस तक चला जाता है। तो क्या है ये तापमान बढ़ना यानी गर्मी का होना। अब आगे बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं सूर्य से जो हमारी पृथ्वी पर किरणें आती उनमें विभिन्नता के कारक कौन कौन से हैं। तो पहला है बच्चों सूर्य की किरणों का झुकाव, यानी सूर्य की किरणों का झुकाव पहला। अब इसमें बच्चों होता क्या है कि पृथ्वी का आकार क्या है, गोलाकार है, यानी गोल आकार होने के कारण सूर्य की जो किरणें होती है वह हमारी पृथ्वी पर धरातल पर समय समय पर अलग अलग पड़ती हैं, सीधे नहीं पड़ती हैं। और लंबवत किरणें क्या होती है, बहुत, यानी सीधी किरणें क्या होती है हमारी पृथ्वी पर बहुत कम क्षेत्र पर पड़ती है, और जिन क्षेत्रों पर पड़ती है उन क्षेत्रों में गर्मी ज्यादा होती है, ठीक है ना। और जैसे जैसे किरणों का जो झुकाव है वो कम होता जाता है, वैसे वैसे क्या होता है बच्चों, क्षेत्रफल और ज्यादा बढ़ता जाता है और वह जो भाग है वो कम गर्म होने लगता है। तो इसका पहला कारण है, मैंने आपको बता दिया, सूर्य की किरणों का झुकाव। दूसरा कारण क्या है बच्चों, सूर्य तप पर वायुमंडल का प्रभाव। कहने का मतलब क्या है, वायुमंडल में बहुत सारे मेघ यानी बादल होते हैं, आर्द्रता होती है और धूलकण होते हैं, और ये क्या करती है, सूर्य की किरणों को क्या करती है, कुछ चीजें तो परिवर्तित कर देती है, ठीक है ना, और कुछ चीजें क्या करती है हमारी पृथ्वी, मतलब कुछ चीजें क्या होती है, अवशोषित कर लेती है, ठीक है ना। और जिससे क्या होता है, पृथ्वी पहुँचने वाले सूर्य तप में क्या होता है बच्चों, परिवर्तन आ जाता है। हम आगे बात करेंगे कि हमारी पृथ्वी से अगर सूर्य से सौ परसेंट अगर बात की जाए किरणें आ रही है तो सौ परसेंट हमारी पृथ्वी पर नहीं पहुँचती है, कुछ तो बादलों द्वारा, कुछ तो कणों द्वारा, ठीक है ना, कुछ तो आर्द्रता द्वारा क्या होता है, परावर्तित हो जाती है। इसे पृथ्वी का ऊष्मा बजट कहा जाता है। इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। तीसरा बच्चों आता है स्थल एवं जल का प्रभाव। कहने का मतलब क्या है, सूर्य की किरणों के प्रभाव से क्या होता है बच्चों, स्थल क्या होता है, शीघ्रता से क्या होता है, गर्म होता है। आप सभी को पता है सूर्य की किरणों के कारण क्या होता है, जो स्थल होता है वो जल्दी गर्म होता है और जो जल होता है बच्चों वो देर से गर्म होता है, ठीक है ना। दूसरा चौथा आता है बच्चों दिन की लंबाई अथवा धूप की अवधि। इसके अंदर क्या होता है, किसी स्थान पर प्राप्त, अगर बात की जाए किसी स्थान पर प्राप्त सूर्यताप की मात्रा दिन की लंबाई अथवा धूप की अवधि पर निर्भर करती है। ग्रीष्म ऋतु में क्या होता है बच्चों, दिन बड़े होते हैं तो सूर्यताप क्या होगा, अधिक प्राप्त होगा। और सर्दियों में क्या होता है, दिन छोटे होते हैं तो सर्दियों में सूर्यताप क्या होगा बच्चों, कम प्राप्त होगा। तो ये कौन सा है, दिन की लंबाई अथवा धूप की अवधि पर निर्भर करता है।
बच्चों पांचवा आता है भूमि की ढाल। भूमि की ढाल का मतलब क्या है बच्चों? सूर्यमुखी ढाल होने पर अधिक सूर्यताप प्राप्त होता है। आपने देखा होगा कोई पहाड़ है तो पहाड़ का जो एक साइड होता है ना, जो सूर्य के बिल्कुल सामने है, तो उस पर सूर्यताप ज्यादा होगा, जिसके कारण वहाँ उन क्षेत्रों में गर्मी ज्यादा होगी, ठीक है। लेकिन उस पर्वत के जो अपोजिट डायरेक्शन है, यानी विपरीत दिशा में क्या होता है, सूर्यताप कम प्राप्त होता है, तो उन क्षेत्रों में कम गर्मी होगी, ठीक है बच्चों। तो भूमि की ढाल भी क्या करती है, सूर्यताप को प्रभावित करती है। अब बात करते हैं बच्चों वायुमंडल के गर्म और ठंडा होने के तरीके के बारे में। तो आप सभी को तो पता ही है, पृथ्वी के संपर्क में आने वाली जो वायु है वो धीरे धीरे गर्म हो जाती है और निचली परतों के संपर्क में आने वाली वायु मंडल की ऊपरी परतें भी क्या हो जाती है बच्चों, गर्म हो जाती है। कहने का मतलब क्या है, जो जमीन है, यानी आप सभी को पता है कि जब हमारी जमीन यानी धरातल जब गर्म होगा, तो जब धरातल गर्म होगा तो उससे लगने वाली वायु भी क्या हो जाएगी, गर्मी गर्म हो जाएगी। और आप सभी को ये बात भी पता होगी कि जब उसकी ऊपरी वाली जब हवा गर्म हो जाती है तो हवा हल्की हो जाती है, जिसके कारण वो हवाएं क्या होती है, थोड़ी ऊपर की ओर चली जाए, ठीक है ना। उदाहरण के लिए आपने साइंस में मैंने आपको देखा है, साइंस में भी आपने पढ़ा होगा चालन, चालन के बारे में, ठीक है ना। द नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों संवहन। अब संवहन का मतलब क्या होता है, यानी पृथ्वी के संपर्क में जो आई वायु गर्म होकर धाराओं के रूप में क्या होते हैं, लंबवत में सीधी उठने लग जाती है और वायुमंडल में ताप का क्या करती है बच्चों, संचरण करती है। कहने का मतलब क्या है कि हमारी पृथ्वी से जो लगने वाली वायु क्या होती है, गर्म हो जाती है और पृथ्वी के थोड़ा सा ऊपर चली जाती है, जिसके कारण हमारे आसपास का वायुमंडल क्या होता है, गर्म होता है, ठीक है ना। दूसरा क्या है बच्चों, वायुमंडल में लंबवत तापमान की ये प्रक्रिया क्या कहलाती है बच्चों, संवहन कहलाती है, ठीक है ना। आपने देखा होगा, आपको कई लोगों को ऐसा लगता है ना कि सूर्य की किरणों से क्या होता है, हमारी पृथ-, हमारा जो वायुमंडल है गर्म होता है। ऐसा नहीं है। सूर्य की किरणें सबसे पहले क्या आएंगी, हमारी पृथ्वी पर आएंगी और पृथ्वी यानी धरातल को पहले गर्म करेंगी, और जब धरातल गर्म हो जाएगा तो धरातल गर्म होने के बाद क्या करेगी, उससे लगने वाली वायु भी क्या हो जाएगी, गर्म हो जाएगी, और इस प्रकार से आसपास का वातावरण जो होगा वो गर्माहट वाला हो जाएगा, ठीक है ना। अगर ऐसा नहीं होता तो पहाड़ी क्षेत्रों में क्यों होता? पहाड़ी क्षेत्रों में आपने देखा होगा कि पहाड़ जितने हम ऊंचाई पर जाते हैं तो तापमान क्या होता है, धीरे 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 कम होने लग जाता है, क्योंकि हमारा वायुमंडल सूर्य की किरणों से गर्म नहीं होता, हमारा वायुमंडल जो गर्म होता है वो हमारी धरातल से गर्म होता है। इसीलिए मैदानी क्षेत्रों में गर्मियां ज्यादा होती है और पर्वतीय क्षेत्रों में ठंड ज्यादा होती है। मुझे यकीन है आपको इस ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों अभिवहन की। अभिवहन का मतलब क्या होता है, वायु का क्षैतिज संचलन। क्षैतिज मतलब क्या होता है, सीधी सी, सीधी रेखा में क्या होता है, चल संचलन होने वाला ताप का क्या होता है, स्थानांतरण अभिवहन कहलाता है।
ठीक है ना, धीरे धीरे। और ये मध्य अक्षांशों में दैनिक मौसम में आने वाली विभिन्नता केवल अभिवहन के कारण ही होती है। स्थानीय पवन आपने सुना होगा लू के बारे में, वो भी क्या है, अभिवहन का ही एक कारण है। अभिवहन क्या होता है, किसी क्षेत्र में लगातार ताप का क्या करता है, संचलन करने लग जाता है। नेक्स्ट आता है बच्चों अब पार्थिव विकिरण। अब यहाँ आपको समझ में आएगा कि मैंने बताया क्या पार्थिव विकिरण का मतलब क्या है, यानी सौर विकिरण, यानी सूर्य की किरणें क्या होती है, लघु तरंगों के रूप में हमारी पृथ्वी की सतह पर पड़ती है, जिससे हमारी पृथ्वी की जो सतह है वो गर्म होती है। और पृथ्वी स्वयं गर्म होने के बाद क्या करती है बच्चों, वायुमंडल में दीर्घ तरंगों के रूप में ऊर्जा का क्या करती है, विकिरण करने लगती है, जिससे क्या होता है, पार्थिव विकिरण कहा जाता है। कहने का मतलब क्या है, सूर्य किरणें हमारी पृथ्वी पर पहुंचती है और धरातल को गर्म करती है, और जब धरातल गर्म हो जाता है तो उससे लगने वाली वायु भी क्या हो जाती है, गर्म हो जाती है, और इसी को ही हम क्या कहते हैं, पार्थिव विकिरण कहते हैं। तो याद है हमारा वायुमंडल गर्म होता कब है, पार्थिव विकिरण के कारण गर्म होता है। ये प्रक्रिया वायुमंडल को गर्म करती है और वायुमंडल ये गैसें जैसे ग्रीन हाउस गैसेज हो गई, दीर्घ तरंगों को सोख लेती है और वायुमंडल अप्रत्यक्ष रूप से क्या होता है बच्चों, गर्म हो जाता है। धीरे धीरे क्या होता है, ताप को अंतरिक्ष में चले धीरे धीरे चला जाता है, जिससे पृथ्वी पृथ्वी पर क्या होता है, जो रात के समय थोड़ी ठंडी हो जाती है, ठीक है ना, और आसमान बिल्कुल क्या होता है, शांत साफ हो जाता है। कहने का मतलब क्या है बच्चों कि आप सभी को पता है रात के समय क्या होता है, जमीन ठंडी हो जाती है। क्यों? क्योंकि रात के समय क्या होती है, पृथ्वी होती है वो सारा सारा अपना ताप छोड़ देती है, जिसके कारण क्या होती है, निचला वाला भाग क्या होता है, ठंडा हो जाता है। तो ठंडा होगा तो उसके ऊपरी वाला भाग भी क्या होगा, ठंडी हो जाएगी। इसीलिए रात के समय मैदानी क्षेत्रों में क्या होता है, ठंडी बढ़ जाती है। जैसे अगर आपने देखा होगा राजस्थान वाले क्षेत्रों में, तो राजस्थान जैसे मरुस्थलीय क्षेत्रों में क्या होता है कि जमीन ज़्यादा ताप होता है, इसके कारण आसपास का वायुमंडल भी क्या होता है, ज़्यादा गर्म होता है। लेकिन रात के समय क्या होता है कि ज़मीन अपना सारा सारा ताप छोड़ देती है, जिसके कारण क्या होता है, वहाँ की ज़मीन ठंडी हो जाती है, तो इसीलिए रात में वहाँ क्या होता है, ठंड बढ़ने लग जाती है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों, तापमान वितरण को नियंत्रित करने वाले कारक, यानी तापमान को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो पहला है बच्चों अक्षांश। कहने का मतलब अक्षांश कहते हैं यानी किसी भी स्थान का तापमान उस स्थान द्वारा पर्याप्त सूर्य ताप पर निर्भर करता है। सूर्य ताप की मात्रा में अक्षांश के अनुसार भिन्नता होती है। यानी आज सभी को पता है कि तापमान किसी क्षेत्र में तापमान कब बढ़ेगा, ठीक है ना। अगर हमने अक्षांश की बात करें, आप सभी को पता है अक्षांश पर क्या होता है, सूर्य की जो किरणें है वो सीधा लंबवत पड़ती है, इसी कारण उन क्षेत्रों में गर्मी ज्यादा होगी। जब गर्मी ज्यादा होगी तो तापमान भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तो हम कह सकते हैं अक्षांश क्या कर रहा है, तापमान के वितरण को नियंत्रित करता है। दूसरा बच्चों होता है ऊंचाई। ऊंचाई क्या होता है आप सभी को पता है, तापमान ऊंचाई बढ़ने के साथ क्या होता है, घटता है। आपने देखा अभी मैंने आपको बताया अभी कि ऊंचाई के साथ जाने पर क्या होता है, तापमान घटता है।
ऊंचाई के बढ़ने के साथ तापमान के घटने की दर को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, सामान्य ह्रास दर भी कहा जाता है। और सामान्य ह्रास दर कितना होता है बच्चों, यानी 1000 मीटर की ऊंचाई पर जब जाओगे तो 6 डिग्री सेल्सियस तापमान क्या हो जाएगा, घट जाएगा, अगर 1000 मीटर की ऊंचाई पर जाइएगा। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों समुद्र से दूरी। अब समुद्र से दूरी का मतलब क्या है, यानी स्थल की तुलना में समुद्र धीरे धीरे गर्म होता है और धीरे धीरे ठंडा होता है, और स्थल जल्दी और आ, मतलब स्थल की तुलना में क्या होता है, जो समुद्र होता है, मैंने आपको बताया समुद्र जो होता है वो धीरे धीरे गर्म भी होता है और धीरे धीरे ठंडा भी होता है, और जो स्थल होता है वो जल्दी गर्म हो जाता है और जल्दी ठंडा होता है। इसलिए समुद्र के ऊपर जो स्थल की अपेक्षा तापमान में क्या दिखाई देती है बच्चों, भिन्नता कम दिखाई देती है। अब बात करते हैं वायु संहति या महासागरीय धाराएं। ये भी क्या करती है, तापमान को नियंत्रित करती है। कैसे करती है आप सभी को पता है, जो कोष्ण वायु संहति है से प्रभावित होने वाले स्थानों का तापमान क्या होता है, अधिक होता है। शीत भी वायु वायु संहति होती है, एक कोष्ण होता है, शीत होता है, ठीक है ना। और जिन स्थानों पर इस प्रकार की जो हवाएं चलती है, यानी कोल्ड हवाएं चलती हैं, ठीक है ना, उस स्थानों का तापमान हमेशा क्या रहता है, कम रहता है। ठीक है बच्चों, कोष्ण वायु वायु संहति क्या है, जिन क्षेत्रों में इस प्रकार की हवाएं चलती है उन क्षेत्रों में क्या होता है, तापमान अधिक होता है, और शीत वायु संहति जिन क्षेत्रों में चलती है उन क्षेत्रों का तापमान क्या होता है बच्चों, कम होता है। और एक ठंडी महासागरीय धाराओं के प्रभाव में आने वाले तटों की अपेक्षा गर्म महासागरीय धाराओं के प्रभाव में आने वाले तटों का तापमान क्या होता है बच्चों, अधिक होता है। बात करते हैं अब तापमान का व्युत्क्रमण। अब तापमान का व्युत्क्रमण है क्या, मैंने आपको अभी बताया कि हम जब ऊंचाई पर जाते हैं सामान्य रूप से तापमान ऊंचाई के साथ क्या होता है बच्चों, घटता है। हमने बोला ना कि जब ऊंचाई पर जाते हैं तो तापमान क्या होता है, घटता है। इसे सामान्य ह्रास दर कहा जाता है। लेकिन कुछ परिस्थिति ऐसी होती है, कई बार ऐसी सिचुएशन बन जाती है कि ऊंचाई के साथ तापमान क्या होता है, घटने के स्थान पर क्या होता है बच्चों, बढ़ने लग जाता है। यानी ऊंचाई पर जाएंगे तो हमें गर्मी और लगेगी, तो तापमान बढ़ने लग जाता है। तो इसको हम तापमान का व्युत्क्रमण कहते हैं। ठीक है बच्चों, इसे तापमान का व्युत्क्रमण के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों, तापमान के व्युत्क्रमण के लिए आखिर परिस्थितियां क्या क्या हैं, आखिर तापमान का व्युत्क्रमण होता कैसे है। तो पहला कारण है बच्चों लंबी रातें। अब लंबी रातें कैसे समझते हैं, आप सभी को पता होगा पृथ्वी दिन के समय क्या होती है, ताप को ग्रहण करती है, यानी किरणों को, ऊष्मा को ग्रहण करती है। और रात के समय मैंने अभी बताया आपको, रात के समय क्या होता है, ताप को छोड़ती है। और रात्रि के समय क्या होता है, ताप छोड़ने से पृथ्वी ठंडी हो जाती है। और पृथ्वी के आसपास का वायु भी क्या हो जाएगा बच्चों, ठंडा हो जाएगा। लेकिन आ, मतलब वायु तो ठंडा हो गया, लेकिन उस वायु के ऊपर जो है, उस ऊपर की जो वायु वो तो गर्म ही रहेगी ना।
ठीक है, तो पहला लंबी रात है। दूसरा है स्वच्छ आकाश, यानी भूमि विकिरण द्वारा क्या होता है, पृथ्वी के ठंडा होने के लिए स्वच्छ अथवा मेघ रहित आकाश का होना अति आवश्यक है। मेघ विकिरण में क्या करते हैं बच्चों, बादल डालते हैं। सभी को पता है बादल जो होते हैं वो विकिरण में बादल डालते हैं। और पृथ्वी एवं उसके साथ लगने वाली वायु भी क्या होती है, धीरे धीरे ठंडे ठंडा होने से रोक देती है। ठीक है ना, अगर स्वच्छ आकाश नहीं होगा तो। नेक्स्ट आता है बच्चों शांत वायु, यानी वायु के चलने से निकटवर्ती क्षेत्रों के बीच क्या होता है बच्चों, ऊष्मा का आदान प्रदान होता है, जिससे नीचे वाली वायु ठंडी नहीं हो पाती है और तापमान का व्युत्क्रमण नहीं हो पाता। तो अगर वहाँ जैसे हवा नहीं चल रही है, शांत हवा है, शांत वायु है, तो भी तापमान का व्युत्क्रमण हो जाएगा। नेक्स्ट है बच्चों शुष्क वायु। शुष्क वायु कैसे है? शुष्क वायु में क्या होता है, ऊष्मा को ग्रहण करने की क्षमता ज्यादा होती है, सभी को पता है, जिससे तापमान की दर, ह्रास दर क्या होती है में कोई परिवर्तन नहीं होता। परंतु शुष्क वायु क्या होती है, भूमि विकिरण को शोषित नहीं कर सकती और ठंडी होकर तापमान के व्युत्क्रमण की स्थिति पैदा कर देती है शुष्क वायु। एक होता है हिमाच्छादन। हिमाच्छादन का मतलब क्या होता है, हिम जो होता है वो सौर विकिरण के अधिकांश भाग को आप सभी को पता है परावर्तित कर देता है, ठीक है ना, रिफ्लेक्ट कर देता है, जिससे वायु की जो निचली परत है बच्चों वो ठंडी रहती है और तापमान का व्युत्क्रमण होता है और क्षेत्रों में साल भर व्युत्क्रमण होता रहता है। ऐसे क्षेत्रों में साल भर व्युत्क्रमण होता रहता है। अगर पहाड़ी वहाड़ी क्षेत्रों में जाइएगा ना तो पहाड़ी क्षेत्रों में क्या होता है कि निचला भाग तो रहेगा लेकिन ऊपरी वाला जो भाग है वो थोड़ा गर्म रहता है। अब बात करते हैं सूर्यताप और पार्थिव विकिरण के बारे में। मैंने आपको बताया इसके इसके वापस आने से वायुमंडल गर्म होता है। देखो आपको सूर्य से पृथ्वी पर क्या हो रहा है, सूर्य ताप आ रहा है, ठीक है ना, और पृथ्वी गर्म होने के बाद क्या होता है, अपना जो ऊर्जा है वो वापस वायुमंडल में भेज दे रही है, जिसे हम क्या कहेंगे पार्थिव विकिरण के नाम से जानेंगे। ठीक है, पृथ्वी का तापमान नियमित रहता है, अगर ऐसा ना होता तो मनुष्य गर्मी में ही क्या हो जाता, मर जाता। ऊष्मा को इस्तेमाल करने के बाद पृथ्वी क्या करती है, वापस उसे अंतरिक्ष में भेज देती है और इस प्रकार एक संतुलन बना रहता है। औसत तापमान 15 डिग्री सेल्सियस तक होता है। अब बात करते हैं पृथ्वी के ऊष्मा बजट के बारे में। तो बच्चों काफी इंपॉर्टेंट है पृथ्वी का ऊष्मा बजट। अब ऊष्मा बजट का मतलब क्या है, यानी अब देखो मैंने यहाँ एक डायग्राम के हिसाब से समझाने की कोशिश की है कि अगर हमने बात करी पृथ्वी यानी सूर्य से क्या हो रहा है, हंड्रेड परसेंट प्रतिशत क्या हो रहा है कि ऊष्मा आ रही है, सूर्य विकिरण आ रहा है, जिनमें से क्या हो जा रहा है बच्चों, दो प्रतिशत हिम के द्वारा यानी बर्फ के द्वारा परावर्तित हो जा रहा है, छह परसेंट किसके द्वारा हो जा रहा है बच्चों, आ, आपके अंतरिक्ष द्वारा, हमारे वायुमंडल द्वारा, सत्ताईस प्रतिशत जो वायु किसके द्वारा बच्चों, बादल के द्वारा परावर्तित हो जा रहा है। ठीक है, तो और चौदह प्रतिशत क्या होता है वायुमंडल द्वारा। ठीक है ना, तो इसमें आपको डाटा दिख रहा होगा, इस हिसाब से क्या होता है जो किरणें होती है वो वापस चली जाती हैं और हमारी पृथ्वी पर केवल 51 प्रतिशत, जैसे 51 प्रतिशत ही क्या होती है हमारे धरातल पर जो बचा जो 51 प्रतिशत परावर्तित हो जाता है, बाकी जो बचा हुआ होता है ना सूर्य का जो किरण होते हैं वो हमारे धरातल पर पहुंचती है और फिर हमारे धरातल को क्या करती है बच्चों, यानी भूतल को गर्म करती है। ठीक है, तो इस प्रकार से हमारी पृथ्वी पर क्या होता है बच्चों, ऊष्मा का क्या होता है, संचरण होता है। ठीक है बच्चों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मैंने जितना कोशिश किया है आप लोगों को इजी वे में समझाने की कोशिश की है, वरना तो बच्चों ये चैप्टर जो है बहुत ज़्यादा टफ है। अब मैंने उन्हीं टॉपिक्स को लिया है जो पेपर में आएंगे। अगर आप इन इस वीडियो को पढ़ के आप अच्छे तरीके से चले जाओगे, आपका पेपर बहुत अच्छा जाएगा। चलिए ठीक है।